नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने चनल टेक आर भी एम में आज मैं बात करने वाला हूँ जो यहां से मैच खला जाएगा मेलन भर्सेज एस्पेल के बीच में जो सिरिया एक का मैच है बात करेंगे उसके डिरीम 11 टीम पलेंग 11 और important player बताऊंगा important player में कौन शे player ने कितने गोल किये हैं वो बताऊंगा जिससे आपको player चुनने में आसानी होगी और आप एक खुद अच्छा team बना कर आच्छा win कर सकते हैं तो बात करने से पहले अगर आप हमाने चनल पर नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बगल के घंटी को दवा लिजे ताकि आपको notification मिल सके और जो मैं वीडियो डालू वो शब्से पहले आप तक पहुँच सके और वीडियो को एक like जरूर कर दीजे ताकि हमें motivation मिल सके तो चलिए बात करते हैं यहां से जो ऐसी मिलम मर्शेश्पियल के वीच में मैसला जाएगा सैंस सीरो मिलन इटली में मैसला जाएगा तो मिलन का होम ग्राउंड बात कर लेंगे यहां से head to head की तो दोनों ने साथ में ज्यादा match नहीं खेले हैं दोनों ने केवल दो ही match खेले हैं साथ में क्योंकि यहां से spell की team जो है नया है पहले सहीं नहीं है और इधर 2013 से खेल रही है तो यहां से दो ही मैच खिले हैं और दोनों मैच मिलन ने जीते हैं तो बात कर लेंगे यहां से रिशन फॉर्म की तो रिशन फॉर्म में एसी मिलन ने पिछले छे मैचों में यहां से एक मैच जीता है और तीन मैच ड्रो किया है वही बात करें तो दो मैच में हार का स्रामना करना परा है वही यहां से बात करेंगे इस पेल की टीम की तो यहां से पिछले छे मैचों में चार मैच ड्रो किया है और दो मैचों में हार का स्रामना करना परा है कोई भी मैच पिछले 6 मैचों में कोई भी मैच नहीं जीता है लेकिन यहां से 4 मैच ड्रो किया है तो ठीक ठाक ही इस पेल की टीम कर रही है लेकिन यहां से AC मिलन के सामने काफी कमजोड टीम है इस पेल के टीम तो यहां से AC Milan के तरफ से ही 6-7 प्लेयर आप रखेगा 7 प्लेयर रखेगा तो ज़्यादा बेटर आएगा उसके बाद यहां से इस पेल के तरफ से 4-5 प्लेयर आप रखेगा उसके बाद बात कर लेंगे आसा पॉइंट स्टेवल की तो पॉइंट स्टेवल में AC Milan का स्थान है 6-8 प्लेयर आठाइस प्लेयर आठाइस प्लेयर के साथ वह यहां से बात करेंगे इस पेल की तो 15 रामा स्थान है 17 प्लेयर के साथ बात कर लेंगे मैचों की तो AC Milan खेले हैं 18 मैच जीते हैं इसमें से 7 मैच ड्रो रहा है और 4 मैचों में हार का श्रमना करना पर रहा है वह बात करेंगे इस पेल की तो यहां से यह भी 18 मैच के लिए हैं 4 मैच जीते हैं और 5 मैच ड्रो किये हैं और 9 मैच हारे हैं बात कर लेंगे यहां से AC Milan के प्लेयंग लेवन की तो AC Milan के playing level में यहाँ से डोनार रुमा है जो गोल किपिंग करते नजराएंगे डिविड कलाबरिया है मैटियो मुसाचियो है अलेसियो रोमा गुलनोली है और यहाँ से रिकार्डो रोडरी गिव्ज है फ्रैंक केसी है ट्यूमो बकायको है शैमुल कैस्टी लेजो है है केन कालहंगलू है कैंजोलो ह्यूगन है और पैट्रिक क्यूट्रून है तो यह है आज का playing level AC Milan का बात कर लेंगे हैं से charisma 들어가 icy व्यासिव कारेंट यहाँ से डोना रोमा आ जो प्रोडरेंट है गोलगिफिंग में औो यहांसे डेविट क्लाब्रिया है जो इंप लेंओ उसको भाद यहां से रोमा डूली है जो इंपोडेंट प्लेयर है उसका बाद यहांसे रिकारडो रोडरिग्योज का और important player हैं उसको बाद केसी हैं जो important player है एक सकते हैं कि यहाँ से नई स्टर सफब्रियां है फिचले 14 में चुना में उसको बाद करेंगे तो 17 में दो किया है केसी की बात करेंगे तो 17 में तीन गोल और शाथ में एक असिस्ट भी किया है उसके बाद यहां से शैमोल की बात करेंगे तो 15 में एक असिस्ट किया है उसके बाद हैकन के बात करेंगे तो 16 में दो असिस्ट किया है फॉर्म में नहीं चल रहा है, अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन यहां से फॉर्म में इस बार नहीं चल रहा है, उसके बाद यहां से हिूगेन है, यह भी अच्छे कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, चवदा महिचो में पांच गोल और एक असिस्ट कर चुके हैं पैट्रिक की ट्रियों हैं उसके बाद यहां से फ्रैंसिस्को विकारी है थीगो शुनेक है मिन्वल लजारी है शिमोने मिस्यूरोली है और यहां से जैस्मिन कूर्टिक है पैस्क्योला शेचितारेला है और मुहमद फारेस है एंद्रिया पाटगाना है मिरको एंटेनिश्ची है तो अब बात कर लेंग जो इंपोर्टेन्ट प्लेयर है 16 मैचों में 2 असिस्ट कर चुके है यहां से फ्रैंसिस विकारी जो 14 मैच खेले है कुछ कोई असिस्ट और कोई गोल नहीं करी है उसके बाद योगो है जो 15 मैच खेले है कोई गोल और कोई असिस्ट नहीं लजारी है जो 18 मैचों में 5 गोल असिस्ट कर चुके हैं तो काफी अच्छे प्लेयर हैं स्पेल के तरब से तो आप इने पिक कर सकते हैं उसके बाद यहां से बेलो को पिक कर सकते हैं और यहां से मिसोरली का देख सकते हैं सात्रा मैच कियो है कोई गोल नहीं किए है कुर्तिक है जो 12 मैच के Gates टीन गोल कर चुके हैं तो अच्छे प्लेर है और सबसे बेस्ट प्लेर यहाँ से भुत अच्छे प्लेर है उसके बाद यहां से पैस क्योँ लिए है जो 15 मैच कि लिए दो असीस्ट किया है इंपोटेंट प्लेयर है मुहमद भारेश है 17 मैचो में एक असिस्ट किया है उसके बाद यहां से एंद्रिया पतागना है जो 17 मैचो में 5 गोल किये हैं तो सबसे बेस्ट प्लेयर यहां से यह है और यहां से मिर्को अन तैनुची है जो 16 मैचो में 3 गोल कर चुके है तो यहां से 4 से 5 प्लेयर काफी इमपूटेंट है तो आप इनहीं 4-5 के साथ आँ जा सकते हैं तो अब डिटीम बनाएंगे तो टीम बताने से पहले आप टेलीग्राम चैनल को जोइन नहीं किये हैं तो टेलीग्राम चैनल को जोइन कर लिजे और हाला पले और विश्ट् इलेवन पर ल 11 से भी रेफर के यूज की यूज की जिएगा तो यहां से भी 100 रुपया बोनस मिलेगा और उससे आप खेल सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए तो चलिए बात करते हैं टीम की तो यहां से एजिट करके देख लेते हैं बात करेंगे गोल कीपन में तो मैंने यहां से डोनार्मा को रखा है जो काफी बेस्ट आप्शन है आप ग्रेंड लिग में गोमिश को भी ट्राइ कर सकते हैं लेकिन यहां से डोनार्मा काफी बेस्ट आप्शन है बात कर लें लिपो डाल बेलो को रख सकते हैं काफी बेस्ट आप्शन है स्पेल के तरफ से तो आप इन्हें ट्राइक कर सकते हैं यही अच्छे प्लेयर हमको लग रहा है तो आप इन्हें ट्राइक कर सकते हैं बात कर लेंगे यहां से मीड फ्लेयर की तरफ से तो यहां से जैस्मिन कूर् को मैने रखा है बात कर लेंगे ओप्षन की तो आप के पास यहां से कैश्टिलLord का आप्षन है जो उतमी अच्छे प्लेयर मैं है बकायकों को भी आप रख्ष रखते हैं लेकिन ये भी कोई खास प्रदर्शन अभी तक नहीं किया है बात करेंगे यहां से इस्टेट फर्वार्ट से तो इस्टेट फर्वार्वार्ड में मैंने यहांसे लिया है एंद्रिया पठागना को जो काफी बेस्ट ओफ्सन है spell के तरफ से और के ट्रूनों के ले लिया है और काल हलूंगुलु को मैंने ले लिया है आप यहांसे मिरको एंटेंचु को ट्राइ कर सकते हैं जो बेस्ट ऑप्सन एक है तो आप इनके साथ जाएगा बात कर लेंगे captain voice captain की तो captain मैंने यहां से Frank Casey को बनाया है और voice captain डुनारमा का बनाया है क्योंकि हर मैच में अच्छे point देते हैं बात करने लिए captain voice captain के option की तो यहां से यह तीनों option है आपके पास captain voice captain कैप्टन बना सकते इन्हें काफी best option है उसके बाद बात कर लेंगे तो यहां से यह दोनों काफी अच्छे option है आप इन्हें बना सकते हैं captain voice captain तो अब बात कर लेंगे दूसरे टीम की तो दूसरा टीम का मैं प्रिव्यू दिखा देता हूं यहां से मैंने कोई ज्यादा चेंज नहीं किया है उसके बाद captain मैंने यहां से frank Casey को ही बनाया है और Ricardo Rodriguez को भाइस captain बनाया है तो आप अपने हिसाब से यहां से मैंने Hugin को रख लिया है तो आप अपने हिसाब से team में कोई change भी कर सकते हैं और team और captain voice captain copy मत किजिएगा अपने हिसाब से लगाएगा पुरा खिलारी का power लिखा हुआ है कि कितना goal कर रहा है कौन शाप player कितना form में चल रहा है उसके हिसाब से आप अपने से खुद team बना सकते हैं तो copy मत किजिएगा आशा करता हूँ वीडियो पसंद आ होगा वीडियो को एक like कर दिजिए चैनल को subscribe कर लिजिए और share कर दिजिए अप thank you best of luck